गुड न्यूज टुडे, नई उम्मीद जगाने वाला हिंदी न्यूज चैनल।
तो आज हम आपको मिलवाने वाले हैं एक ऐसी ऑटो ड्राइवर से जो पिछले 25 सालों से दिल्ली की सड़कों पर अपनी ऑटो रिक्शा दौड़ा रही हैं। और सबसे खास बात यह है कि वो ऑटो रिक्शा दौड़ाने के साथ साथ कैब भी चलाती हैं, बस भी चलाती हैं, ट्रक भी चलाती हैं, तमाम तरह की चीजें जो है वो दिल्ली की सड़कों पर दौड़ा चुकी हैं। और यहाँ पर इस वक्त वो इंतजार कर रही हैं दिल्ली के ऑटो रिक्शा स्टैंड पर, जहाँ पर वो सवारी का इंतजार कर रही हैं। आइए हम उनसे बात करते हैं। भोली नागपाल जी, आप हमें बताइए कि आप कितने सालों से जो है ऑटो रिक्शा चला रही हैं और 25 सालों से अब तक का यह आपका सफर कैसा रहा?
मेरा सफर अच्छा रहा, वहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है मुझे। बाकी मैं 25 साल ऑटो चला रही हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, मैं इसलिए मैं घर चला रही हूँ।
और दिल्ली सरकार ने जो नई पहल की है जिसमें 35% जो है महिलाओं के लिए ई परमिट ऑटो रिक्शा का आरक्षित किया जाएगा, तो अब तक जो है इतना ज्यादा कोई सराहनीय पहल दिल्ली सरकार ने नहीं की थी। तो अब आपको कैसा लग रहा है कि आपके साथ साथ बाकी महिलाएं भी जो है वो आगे आ सकेंगी और ऑटो रिक्शा चला सकेंगी?
अच्छी बात है, महिला आगे बढ़े, मेरे को अच्छा लगेगा। महिला और भी हमारे साथ आए। अभी तो हम दो महिलाएं हैं, स्मिता चौधरी और मैं, भोली नागपाल। बाकी महिला आएंगी, हमको अच्छा लगेगा कि हमारा एक ग्रुप बनेगा।
तो बीते 25 सालों से जो आप हैं दिल्ली की सड़कों पर अपनी ऑटो रिक्शा दौड़ा रही हैं, तमाम तरह की सवारियां आपके साथ बैठी होंगी, चाहे वो महिला हो, पुरुष हो, बच्चे हो, बुजुर्ग हो, लेकिन महिलाओं की यदि हम बात करें तो आपके साथ बैठने वो किस तरह से सुरक्षित महसूस करती हैं? बात रात के 2 बजे की करें, रात के 3 बजे की करें, तो ऐसे कई इंस्टेंसेस हुए होंगे जब लड़कियों ने आपकी ऑटो चुनी होगी, तो उस वक्त आपको कैसा लगता है और वो आपके साथ कितना सुरक्षित महसूस करती हैं?
मेरे को अच्छा लगता है, लड़की मेरे गाड़ी चुनती है मेरी, उनको गर्व होता है कि कोई महिला गाड़ी चला रही है। आइए बैठिए, आप मेरे साथ बैठिए, आपको मैं थोड़ा घुमा के लाऊं।
तो आइए हम भोली नागपाल जी के साथ एक राइड लेते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि कैसे वो दिल्ली की सड़कों पर अपनी ऑटो रिक्शा दौड़ा रही हैं। जी, आप हमें सबसे पहले ये बात भी बताइए कि आप चूंकि एक महिला ड्राइवर है, तो आपने जब ये निर्णय लिया कि आप एक महिला है और आप खुद एक ऑटो रिक्शा चलाएंगी, तो इस पे आपके घर वालों की क्या प्रतिक्रिया थी?
घर वालों को गर्व होता है मेरे पे कि हाँ मेहनत करती है, लेकिन मैं मेहनत करती हूँ।
जी जी
मुझे शौक शुरू से शौक है ड्राइविंग का, तो मुझे ऑटो मिली मेरे परमिट लाइसेंस पे।
जी। हम्म हम्म हम्म।
जब केजरीवाल फर्स्ट टाइम आए थे, मुझे शुरू से मैंने बस भी चलाई, मिनी बस चलाई है मैंने बहुत काम करे हैं।
अच्छा, आपने ट्रक भी चलाया है?
ट्रक चलाया मैंने बॉम्बे से दिल्ली, दिल्ली से बॉम्बे।
अच्छा।
मैं बालाजी में भी रह के आई हूँ, मेहंदीपुर बालाजी में, वहाँ मैंने जीप चलाई है।
पुरुष ने बदतमीजी करने की कोशिश की हो या कोई ऐसी सवारी आ गई हो जो आप नहीं चाहते कि आपके साथ बैठे और आपके महिला होने के आप चूंकि एक महिला हैं तो उनको कुछ अजीब लगा हो, ऐसे कुछ तरह की घटना हुई है?
मेरी आज तक ऐसा कुछ हुआ नहीं है।
बाकी मेरे से सवारी सारी चीज़ हम अच्छा बिहेव करेंगे तो सवारी हमारा अच्छा बिहेव करेगी।
जी जी
अगर हम अच्छा बिहेव नहीं करेंगे तो सवारी भी अच्छा बिहेव नहीं करेगी, हमारी ऑटो में कोई नहीं बैठेगा।
जी। आप बता रहे थे कि एक ऐसा वाकया भी हुआ था जब कोई पुरुष जो है वो ड्रिंक करके आपकी गाड़ी में बैठ गए थे।
ड्रिंक करके बैठा था, उसको मैंने आगे जाके दूसरे स्टैंड उतार दिया था, बोल दिया था भैया मेरी गाड़ी खराब हो गई है, आप उतरिए, आप दूसरी गाड़ी कर लीजिए।
अच्छा, हाँ हाँ। तो उसके बाद इस तरह के कभी कोई इस तरह के इंसिडेंट नहीं हुआ आपके साथ?
नहीं, आज तो मुझे कोई ना सवारी परेशानी हुई, ना जेंट्स ना लेडीज।
तो आपके साथ जो लड़कियां बैठती हैं, आपसे वो किस तरह की बातें शेयर करती हैं, आपसे क्या पूछती हैं और उन्हें कैसा लगता है?
तो अच्छा लगता है वो, बल्कि मेरा फोन नंबर लेके जाती है कि मैं फोन, हमें बैक नंबर दे दीजिए, हम आपको बुलाया करेंगे।
अच्छा, और आपके जो परिवार वाले हैं, क्या वो आपको आपके परिवार वालों ने कभी ये सब चीजें करने से रोका नहीं कि आप एक महिला हैं, ये मत कीजिए या कीजिए?
नहीं, मेरे परिवार ने मुझे कभी लोगों को पता है अपना करेगी। मेरे परिवार ने मुझे कभी कुछ नहीं कहा, मेरा परिवार बहुत अच्छा है। मेरे परिवार ने कभी ना ये कहा मेरे को कि इतना कर रही है, क्योंकि मैंने हर काम करा, अपनी मेहनत पे करा। मैंने 12 साल की उम्र से मैंने हॉस्टल में पढ़ाई करी है, उसके बाद मैंने गाड़ी कैब हॉस्टल में सीखी थी। मैं कैब भी चला लेती हूँ, ऑटो चलाती हूँ, मैं सारे काम कर ड्राइविंग सब करे छोड़ दी मैंने।
लेकिन दिल्ली की सड़कों पर रात बेरात, चाहे वो रात के 12 बजे हो, 2 बजे हो, क्या आपको ऑटो रिक्शा अकेले दौड़ाने में सुनसान सड़कों में कभी डर नहीं लगा कि मैं कैसे इस सड़क पे अपनी रिक्शा ले जाऊंगी?
नहीं डर नाम की चीज तो है ही नहीं मेरे अंदर, और डरेंगे तो कहाँ से गाड़ी चलाएंगे।
जी। और आपकी जो बाकी ऑटो रिक्शा वाले कलीग्स हैं, जितने बाकी पुरुष ऑटो ड्राइवर्स हैं, जब आप ऑटो रिक्शा स्टैंड पर खड़ी रहती हैं तो वो किस तरह से रिएक्ट करते हैं या फिर उनका पहला रिएक्शन किस तरह से था आपके लिए?
फर्स्ट टाइम तो उन्होंने मेरे को सोचा कि कहाँ से लेडीज ड्राइवर आ गई हैं, कहाँ से आ गई है।
हाँ हाँ।
फर्स्ट टाइम जब मैं गाड़ी लेके चली थी सड़क पे, तब उन्होंने सोचा कि लेडीज ड्राइवर कहाँ से आ गई है। और आज तो सब मेरे सामने खड़े हुए चाय भी पीते हैं, बात भी करते हैं, आपस में हम लोग काम भी करते हैं।
मतलब पहले जब उन्होंने देखा तो उनको भी इस तरह से अजीब लगा कि कैसे एक महिला ड्राइवर जो है वो ऑटो रिक्शा चला रही है, लेकिन अब उनके लिए, आपके लिए उनका अब किस तरह से नजरिया है?
उनके लिए आम ड्राइवर हो गए उनके लिए हमने तो जब आपस में खड़े होते हैं, चाय भी पीते हैं, बात भी करते हैं, एक दूसरे को हेल्प भी करते हैं। कई ड्राइवर का नंबर भी है मेरे पास, आपस में हम लोग फोन करके हेल्प भी करते हैं आपस में। जैसे हमारी गाड़ी खराब हो जाती है तो हम इनको फोन भी कर लेते हैं, वो आते हैं और हम भी उनकी हेल्प भी करते हैं।
जी हाँ हाँ। और ऐसा कई बार होता होगा कि आप जो है आपको आप जिस तरह पर राइड कर रही हैं, आप जहाँ पर भी गाड़ी चला रही हैं, आपको खाना खाने का वक्त नहीं मिलता होगा, बैठने का वक्त नहीं मिलता होगा, तो क्या आप इसी ऑटो रिक्शा में बैठकर ही अपना खाना खाती है, चाहे वो दिन हो या रात हो,
लेकिन मैं ऑटो में खाना नहीं खाती, मैं घर जाके खाना खाती हूँ।
और फिर वापस दोबारा ड्यूटी पर लौट आती हैं आप?
मैं जितने मर्जी लेट हूँ खाना घर में खाती हूँ। आज मैं जरूर देखूँ बाहर खड़ी होकर तो।
और आपकी जो ड्यूटी आवर्स है उनकी हम बात करें तो कितनी देर के आपके ड्यूटी आवर्स रहते हैं? आपके जो ड्यूटी आवर्स हैं, आपके काम करने के घंटे, आप कितनी बजे घर से निकलते हैं और कितनी बजे आप आती हैं?
मेरे कोई टाइम टेबल नहीं है जी, कभी मैं 8 बजे आई थी, कभी 7 बजे आई थी, कभी रात को 12 बज जाते हैं। लेकिन मुझे ये देखना कि मुझे 1000 रुपये कमा के लाने हैं।
चलिए भोली जी, हमें आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा और हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो आज हमने देखा कि किस तरह से एक महिला ड्राइवर जो है 25 साल से दिल्ली की सड़कों पर ऑटो रिक्शा दौड़ा रही है और दिल्ली सरकार की इस पहल से अब 35% परमिट जो है वो महिलाओं के लिए आरक्षित रहेंगे और ऐसी भोली जैसी कई महिलाएं जो है सड़कों पर ऑटो रिक्शाएं दौड़ती हुई आपको कुछ ही समय में नजर आएंगी।